हेलो, Hasan Law Study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं cpc में, यानी कि सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 में न्यायालयों का क्षेत्राधिकार, न्यायालयों के क्षेत्राधिकार के बारे में, न्यायालयों का क्षेत्राधिकार cpc 1908। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल नीचे रेड बटन दबाकर अभी सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल निःशुल्क है। मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी किया करें। देखिए, एक अच्छे न्याय के लिए न्यायालयों को कई श्रेणियों में बांटा गया है, विभाजित किया गया है, जिससे अच्छा न्याय दिया जा सके। और प्रत्येक न्यायालय को अलग-अलग क्षेत्राधिकार भी दिया गया है। सभी प्रकार के मामलों की सुनवाई एक ही न्यायालय द्वारा नहीं की जा सकती, ये बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ना तो उसके पास इतना समय होता है और ना ही हर एक कोर्ट सक्षम होता है। अगर विभिन्न श्रेणियों में नहीं बांटा जाता, विभिन्न भागों में नहीं बांटा जाता, तो न्यायालयों में वादों से संबंधित असमानता आ जाती। किसी न्यायालय में बहुत वाद आ जाते, बहुत मामले भरमार हो जाती, तो किसी न्यायालय में उच्च न्यायालय वाले वाद पहुंच जाते। तो इसीलिए क्षेत्राधिकार हर एक न्यायालय को दिया गया है। अच्छा, अब क्षेत्राधिकार क्या है? क्षेत्राधिकार है क्या? क्षेत्राधिकार, ये जो क्षेत्राधिकार होता है, क्षेत्राधिकार से अभिप्राय उस शक्ति से है, न्यायालय की उस शक्ति से है जो कि न्यायालय के वादों, अपीलों और आवेदनों की ग्रहण करने के लिए प्राप्त होती है। मतलब वो शक्ति है न्यायालय के पास जो वादों, अपीलों और आवेदनों को ग्रहण करने के लिए पर्याप्त होती है। यह है उसका क्षेत्राधिकार। एक केस है श्रीमती उज्जैन बाई का बनाम उत्तर प्रदेश राज्य उन्नीस सौ बासठ का है। इस मामले में उच्चतम न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि अधिकारिता से अभिप्राय निर्णय की शक्ति या अधिकार से होता है। निर्णय की शक्ति या अधिकार से होता है। किस केस में? श्रीमती उज्जैन बाई, श्रीमती, श्रीमती उज्जैन बाई, उज्जैन बाई बनाम उत्तर प्रदेश राज्य और उन्नीस सौ बासठ का केस है। इसमें कहा गया था, अ, क्षेत्राधिकार के बारे में।
क्षेत्राधिकार के बारे में बताया था। ठीक, ये कहा गया था कि निर्णय करने की शक्ति अधिकारिता से अभिप्राय निर्णय करने की शक्ति या अधिकार से है। क्षेत्राधिकार का निर्धारण कैसे होगा? क्षेत्राधिकार का निर्धारण देखिए कैसे होगा निर्धारण। जो क्षेत्राधिकार का निर्धारण है, क्षेत्राधिकार का निर्धारण अत्यंत सावधानी से करना चाहिए, किया जाना चाहिए। कोई विषय न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आता है या नहीं, इस बात का जो विचार है वो केवल चाहे गए अनुतोष के आधार पर ही नहीं किया जा किया जाकर, बल्कि अधिनियम के उद्देश्य एवं स्कीम पर भी विचार करते हुए किया जाना चाहिए। ठीक, फिर से देखिए, कोई भी मतलब जो क्षेत्राधिकार है उसका निर्धारण इतनी सावधानी से किया जाना चाहिए कि कोई विषय न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आता है या नहीं, इस बात का जो विचार है वो केवल चाहे तो अनुतोष के आधार पर ही नहीं, अनुतोष के आधार पर ही नहीं किया जाकर, बल्कि अधिनियम के उद्देश्य एवं स्कीम पर भी विचार करते हुए किया जाना चाहिए। अब क्षेत्राधिकार के प्रकार देखिए। क्षेत्राधिकार के प्रकार, जो क्षेत्राधिकार है उसके प्रकार देखिए। ठीक, पहला प्रकार विषय वस्तु संबंधी क्षेत्राधिकार, मतलब विषय वस्तु से संबंधित, विषय वस्तु से संबंधित क्षेत्राधिकार। अभी मैं लिखा रहा हूँ, इस बाद में विस्तार से भी बताऊंगा अभी। दूसरा, स्थानीय या प्रादेशिक क्षेत्राधिकार, स्थानीय या प्रादेशिक प्रादेशिक क्षेत्राधिकार। तीसरा देखिए, आर्थिक क्षेत्राधिकार, आर्थिक क्षेत्राधिकार। चौथा देखिए, आरंभिक और अपीली क्षेत्राधिकार, आरंभिक और अपीलीय क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्राधिकार।
ठीक, ये चार प्रकार के क्षेत्राधिकार हैं। अब देखिए इसी को डिटेल से विषय वस्तु के आधार पर या विषय वस्तु से संबंधित क्षेत्राधिकार। विभिन्न जो न्यायालय होती हैं उन न्यायालयों में विविध प्रकार के कार्य सौंपे गए हैं। भाई हर एक न्यायालय को अपना अपना कार्य सौंपा गया है। लघुवाद न्यायालय को केवल कुछ प्रकार के वादों का परीक्षण करने का प्राधिकार दिया गया है, जैसे वचन पत्रों को या बंदनामों को यानी बॉन्ड को के आधार पर दिए गए ऋण के संबंध में आदि वाद इसमें आते हैं। परंतु संपत्ति के विभाजन, व्यवदेश, संविदा के विशिष्ट अनुपालन आदि के लिए लाए जाने वाले वादों का परीक्षण क्षेत्राधिकार लघुवाद न्यायालय को नहीं है। स्थायी आदेशों के अंतर्गत जांच के पश्चात सेवा से मुक्ति से संबंधित जो विवाद हैं वो सिविल न्यायालय की अधिकारिता में नहीं आते हैं, क्योंकि ये औद्योगिक विवाद हैं। तो ये विषय वस्तु संबंधी क्षेत्राधिकार देखिए हुए। देखिए क्षेत्र स्थानीय और प्रादेशिक क्षेत्राधिकार किसी न्यायालय का प्रादेशिक या क्षेत्रीय सरकार द्वारा नियत किया जाता है, ये सरकार तय करती है और इस परिसीमा के बाहर उसका कोई क्षेत्राधिकार नहीं होता है। जो सरकार तय कर देती है उसका वही क्षेत्राधिकार होता है। इस प्रकार जिला न्यायाधीश को केवल अपने ज़िले में क्षेत्राधिकार है। इस प्रकार सिविल न्यायाधीश, मुंसिफ, मजिस्ट्रेट आदि के भी अपने क्षेत्राधिकार निश्चित होते हैं। अब आर्थिक क्षेत्राधिकार देखिए। आर्थिक क्षेत्राधिकार में क्या होता है? आर्थिक क्षेत्राधिकार से अर्थ है कि कोई न्यायालय विशेष उसे एक विशिष्ट रकम तक मूल्य के वादों के सुनने के लिए प्राधिकृत होगा, यानी कि उसे एक धनराशि दे दी जाती है, मतलब बता दी जाती है कि इतने धनराशि, धनराशि देनी जाती है, बता दी जाती है, धनराशि बता दी जाती है कि इतने रुपए तक का, यानी कि एक लाख रुपए तक का या दस लाख रुपए तक का उसका क्षेत्राधिकार होगा। तो ये आर्थिक क्षेत्राधिकार है। कोई भी न्यायालय सिर्फ दस हज़ार तक के जो रकम है उसके बस सुनवाई कर सकती है, या एक लाख है, दस लाख है या दस लाख से ऊपर है, तो इस तरीके का क्षेत्राधिकार बना दिया जाता है। चौथा है आरंभिक और अपीली क्षेत्राधिकार। इसमें क्या होता है देखिए, जो आ, कुछ न्यायालय केवल आरंभिक क्षेत्राधिकार का ही प्रयोग कर सकते हैं, जैसे मुंसिफ या लघुवाद न्यायालय, व्यवहार न्यायालय, जिला न्यायाधीश एवं उच्च न्यायालय में अपीली शक्ति प्राप्त होती है। ठीक है, जिला न्यायालय हैं या उच्च न्यायालय हैं, ये अपीलीय न्यायालय होते हैं, इनमें अपीलीय की शक्ति प्राप्त होती है इन न्यायालयों को। अलावा और देखिए क्षेत्राधिकार, सिविल और आपराधिक क्षेत्राधिकार भी होता है। अन्य क्षेत्राधिकार देखिए, अन्य क्षेत्राधिकार में सिविल और आपराधिक क्षेत्राधिकार, सिविल व आपराधिक क्षेत्राधिकार, आपराधिक क्षेत्राधिकार। अच्छा, इनमें क्या होता है, जो सिविल क्षेत्राधिकार होता है उसमें सिविल केस सुनने का अधिकार होता है, सिविल सिविल मामले सुनने का अधिकार होता है न्यायालय को। और जो आपराधिक क्षेत्राधिकार होता है उसमें क्रिमिनल केस सुनने का अधिकार होता है, वो दांडिक केस देखता है। ठीक है, अब देखिए आत्यंतिक और समवर्ती क्षेत्राधिकार, आत्यंतिक व समवर्ती क्षेत्राधिकार। ठीक, अच्छा, इसमें क्या होता है कि ऐसे विषय जिनका विनिश्चय करने की अधिकारता किसी न्यायालय विशेष को ही होती है, न्यायालय विशेष को होती है, तो वो आत्यंतिक क्षेत्राधिकार कहलाती हैं। मतलब स्पेशल वही न्यायालय सुनेगा सिर्फ। तो जिसके पास ये विशेषता, ये अधिकार है, विशिष्ट अधिकार है, तो ऐसे न्यायालय आत्यंतिक होती हैं। जो दो या दो से अधिक न्यायालयों जब किसी विषय को सुनने की अधिकारता होती है तब वो सम समवर्ती क्षेत्राधिकार होता है, यानी दोनों न्यायालय को बराबर का अधिकार होता है, समवर्ती, कोई भी न्यायालय सुन सकता है उस केस को, तो वो समवर्ती क्षेत्राधिकार होता है। और जिसमें सिर्फ एक के पास वो अधिकार होता है, विशिष्ट अधिकार होता है, कोई विशेष न्यायालय बना दी जाती है तो वहाँ पर विशेष प्रकार के मुकदमे जाते हैं। ड्रग वाले केस है तो ड्रग वाले केस जाएंगे, नाबालिग वाले हैं तो नाबालिग वाले केस जाएंगे। तो ये आत्यंतिक क्षेत्राधिकार हुआ। तीसरा है सामान्य और विशिष्ट क्षेत्राधिकार। सामान्य व विशिष्ट क्षेत्राधिकार, विशिष्ट विशिष्ट क्षेत्राधिकार, ठीक, विशिष्ट क्षेत्राधिकार। अच्छा, इसमें क्या होता है कि समान प्रकृति के मामलों को सुनने की अधिकारता समान क्षेत्राधिकार को होता है, जबकि विशिष्ट प्रकृति के मामलों को सुनने का अधिकार विशिष्ट क्षेत्राधिकार न्यायालय को होता है। आज की इस वीडियो में मैंने चर्चा की न्यायालयों के क्षेत्राधिकार के बारे में। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जुड़े रहिए Hasan Law Study के साथ।